सूबे में बढ़ते अपराध को लेकर सीएम नीतीश कुमार ने 12 सितंबर बुधवार को हाई लेवल की बैठक की, जिसमें पुलिस मुख्यालय के तमाम बड़े अधिकारी शामिल थे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ज़िले के एसपी और डीएम भी बैठक में शामिल हुए। पुलिस बल को मज़बूत बनाने के लिए सीएम ने कई दिशा निर्देश दिए। सीएम की समीक्षा बैठक के बाद गृह सचिव आमिर सुबहानी ने बताया कि थानों के आधुनिकीकरण के लिए पर्याप्त राशि उपलब्ध कराई जाएगी। हर थाने को संसाधन भी उपलब्ध कराए जाएँगे ताकि जाँच में दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। संवेदनशील इलाकों को चिन्हित कर उसकी विशेष तौर पर निगरानी की जाएगी। प्रत्येक शनिवार को हर थाने में सीओ और थानाध्यक्ष भूमि विवाद की समीक्षा करेंगे। उसके बाद उस रिपोर्ट को डीएम को सौंप दिया जाएगा। अपराध के मामलों में थानों की मॉनिटरिंग भी की जाएगी। प्रत्येक थाने में आने वाले लोगों के लिए कुर्सी, समाचार पत्र, पीने के लिए पानी की व्यवस्था की जाएगी। ज़रूरत पड़ने पर एफआईआर ट्रांसफ़र भी किए जाएँगे। एक हज़ार चौसठ थानों में से एक सौ उनहत्तर थानों के लिए जल्द भूमि उपलब्ध कराई जाएगी। सरकारी कर्मचारियों को घूस लेते पकड़े जाने पर एफआई दर्ज होगा। अभी तक 100 कमज़ोर थानों की समीक्षा की गई है। इसके अलावा तीन सौ तिरपन अधिकारियों पर कार्रवाई हुई है। अपराध अनुसंधान और विधि व्यवस्था के लिए अलग अलग टीम बनाई जाएगी। चार्जशीटेड मामलों में स्पीडी ट्रायल तेज की जाएगी। बैठक में मॉब लिंचिंग मामले पर भी चर्चा हुई। गृह सचिव ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट को bihar सरकार ने जानकारी दे दी है। bihar में विधि व्यवस्था नियंत्रण में है और त्योहार के लिए पुलिस तैयार है। मुहर्रम के लिए अगले हफ़्ते डीजीपी और मुख्य सचिव स्तर पर समीक्षा बैठक होगी।
निर्णय लिया गया कि थानों में पर्याप्त संख्या में गाड़ियां उपलब्ध कराई जाएंगी और आवश्यकता अनुसार गाड़ी खरीदी जाएगी ताकि कम से कम दो अच्छी हालत में अच्छी गाड़ियां हर थाने में रहें, जिससे अपराध नियंत्रण और गश्ती में तेजी लाई जाए और थाना के कामों का निष्पादन अच्छे ढंग से हो।
patna से Biharplus की रिपोर्ट। अगर आप ये वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।